दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति की डेथ हो जाए, यानी कि किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, तो उसके आधार कार्ड और पैन कार्ड इन दस्तावेजों को क्या उत्तराधिकारी रखता है या फिर इन दस्तावेजों किसी विभागीय अधिकारी को वापस सौंपना होता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kamal kushwah और आप देख रहे हैं आपका अपना youtube channel Techlivekk। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे पैन कार्ड की कि आखिर अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसके पैन कार्ड का क्या किया जाता है। तो दोस्तों पैन कार्ड के लिए मैं आपको प्रोसेस बता दूं कि अगर आप पैन कार्ड ऐसे व्यक्ति का आपके पास है इसकी मृत्यु हो चुकी है तो उनके पैन कार्ड को आप अगर उत्तराधिकारी हैं तो रख सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी प्रावधान नहीं है कि आपको उस पैन कार्ड को वापस ही करना है विभाग को। लेकिन हाँ, अगर आपको लगता है कि ये पैन कार्ड आपके किसी काम का नहीं है और भविष्य में इस पैन कार्ड का कोई दुरुपयोग कर सकता है, तो आप जो है उस पैन कार्ड को अपने क्षेत्र के असेसमेंट ऑफिसर को एप्लीकेशन लिखित में दे सकते हैं। उस एप्लीकेशन में आप उस पैन कार्ड का पूरा का पूरा विवरण दर्ज कर दीजिए। साथ ही जो पैन कार्ड है उस पैन कार्ड को उसके साथ अटैच करके उन्हें जो है सरेंडर कर दीजिए। इससे दोस्तों क्या होगा कि आपका जो पैन कार्ड उस अधिकारी के पास पहुंच जाएगा और वो अधिकारी जो है उस पैन कार्ड को वापस ले लेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें आधार कार्ड की कि क्या आधार कार्ड की भी ऐसी कोई प्रोसेस है जिससे आधार कार्ड को बंद कराया जा सके, तो दोस्तों आधार कार्ड में फिलहाल अभी तक ऐसी कोई भी प्रावधान नहीं है जिससे आप आधार कार्ड को बंद करवा सकें या फिर किसी को वापस भेज सकें। तो दोस्तों इसके लिए आपको सरल सा और आसान सा उपाय बता दूं कि अभी तक जो नियम है उसमें यह है कि अगर आप आधार कार्ड किसी का मृत्यु हो चुकी है और उसका आधार कार्ड आपके पास है तो उस आधार कार्ड को आप जो है मृत्यु प्रमाण पत्र से लिंक कर सकते हैं। उससे होगा क्या दोस्तों कि कोई भी व्यक्ति उस आधार कार्ड के माध्यम से दुरुपयोग नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो इस तरह से दोनों डॉक्यूमेंट्स को जो है बंद कराया जा सकता है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाली घंटी के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। तो दोस्तों मैं इसी तरह की टैक्स रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, धन्यवाद।